अभी अमलोग मौजूद है एलबटेक का चौक पे जहां पर छट घाट को लेकर के जो भी गाइडलाइन्स दिये गए सरकार के दोरा कि कोई भी छट घाट पर नहीं जाएंगी अनके जो लोग घाट पर नहीं जा सकते उसको लेकर के यहां एलबटेक का चौक पर मश्याल के साथ यहां पर सब पहुँचे वे हैं और यहां पर रैली निकाले वे आईए इनिही लोगे से बात करते हैं अगर गाइडलाइन्स वा गाइडलाइन के मताबक कोई भी घाट पे नहीं जा सकता है और उसको लेकर के आप लोग यहां पर आएवे क्या कहना चाहेंगे हैं करोना के संक्रमन नहीं हुआ और आज आप हमारे चलने वाला हमारे हिंदू संक्रमन में और हमारे हिंदू को जैदी आप उतावला कीजिएगा तो आपको कोई भी घाट नहीं सकते हैं और हमेंसरकार से यह भी हम करना चाहते हैं जितनी महिलाओं को आप हवा दिजेगा महिलाए आकर आप प्रहभी होगी और छट मनाने से कोई माई का लाल नहीं रोकेगा और हम चैलेंज के साथ करते हैं कि हमारी जितनी भी महलाए है राजी हो जारखन और अल इंडिया में जितनी भी है सब जाकर छट बरत मनाएंगे घाट पड़ी जाके हैं मंत्वया आपसे अनुरोध है कि आपने जो डिसीजन लिया है बहुत गलत लिया है और इस पर आप करव कैसे क्योंकि सबी वरती जो भी है वो लोग सब को माने ता रहती है कि हम लोग छट घाट पर जाके करेंगे क्या कहारने चाहिए गाइडलाइंज पर किसी मां का लाल में अउकात नहीं है कि छट वरतियों को छट घाट जाने से रोक दे हैं आज हम लोग संगेतिक रूप मे यहां पर मसाल जुलूस निकाले हैं और कल से अंजर में ही बैठेंगे और सरकार अगर गैडलाइन अपनी वापस नहीं करती है तो सरकार को हम लोग इट सीट बजा देंगे जिस तरह जारकंड की सवा तीन क्रोड जंता ने जारकंड सरकार को मेंड़ देने का काम किया है उस तो सरकार भुक्त भोगी कहोने के लिए तैयार है अगर गाइडलाइन्स को दो दिन के अंदर अगर वापस नहीं लिया जाता है उसके बात से छट घाट पे जाना शुरू हो जाएगा नहीं लिया जाता है तब किस तरीके साब छट वित्याओं को मभद करेंगे छट घार चाने में देखिए आपके माध्यम से और सोचल में को पील कर रहा है तो लोग उसका सोगत करेगी लोग उसका वेलकम करेगी लिए तो लोग तो शट घाट गाटना घटती है तो इसका पूरी का पूरी जिमनदार राज सरकार होगी देखिए अभी जे-म-म का कहना है कि पानी से कुरोना का फैलना बहुत ज़्यादा होगा क्योंकि लोग वहां पर थुकेंगे या फिर कुछ भी करेंगे तो उससे लोगों का संक्रमन बढ़ सकता है देखिए ऐसा है ना एक बात सुनिए गाडलाइन जो आया तहना उसमें सरकार यह गाडलाइन में यह सकता है कि कोई उसमें थूके नहीं कोई कुली ने करेंगे यह गाडलाइन हो सकता है लिए यह कौन सा गाडलाइन की आप उसको दोग दीजे अभी हाल में बेरमो का चुनाओ और दुमका का चुनाओ हुआ है उस चुनाओ में आप भी को देख लिजे आप लोग अपने चैनल में आप दिखा भी रहे थे उस चुनाओं के बारे में तो जब वहां पर 10,000,000,000 50,000 का भी रहे जब जूट सकता है तो चाट को में जाने से चाट वरतियों को कौन रोक सकता है यह बस सीज़े तो सिंबल चीजे आप पूरे सार को देख लिजे जिस तरह पहले 22 मार्च के पहले सार में जिस तरह लोग जीवन जीते थे अज पूरे सार का वातावरन वही है तो फिर छेट बरत भी रोकने वाला कोनमाई कलाल है जहां पहलें करना थे लोगपारन कीया दुर्गापुजा को पहलें कीया रच्छा बन्दण कीया सावन जो बावले संकर का सबसे बड़ा पर महिलाओं का बहुत बड़ा परब होता है सावन में कोई बावा धाम नहीं गए, कोई पहली मंदिर नहीं गए, कोई अमरनात नहीं जा पाया तो लोगों ने सरकार का गाइडलाइन का पालन किया लेकिन आप घाट लाइन के जरुवत नहीं है, लोग समझ़दार है, लोग को पता है कि किस तरह चलना चाहिए, लेकिन क्योंकि छार कंड अब यहारक का लोगों का आस्ता का प्रबे और उखता हुआ सूरज का पुझा किया जाता है और उखता हुआ सूरज का पुझा करने स इस धर्ती में को रोकने वाला कोई माय गाला नहीं है तो जैसा कि हम लोगों ने सुना कि छट वरता है अपने घाट जा सकती है और कोई विए रोक नहीं सकता है ये देखना ज़िछक्स रहेगा कि किस तरीके से यहां के लोग छट घाट पे जाते हैं और गाइड लेंस किस तरीके से बदलाव आता है या नहीं आता है तो बने रही है हमारे साथ काजल के साथ मैं पूजा नवशकार